जय माता की सभी भक्तों को, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ कि सभी जो हैं सुरक्षित ही होंगे और माँ जगत जननी माँ अम्बे की कृपा आप सभी के ऊपर बनी हुई है, यही हमेशा आप सभी के लिए कामना दिल से करती हूँ। तो आज आप सभी के प्यार से और माँ के आशीर्वाद से फिर एक नई वीडियो के साथ आप सबके सामने हाजिर हूँ। और आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि अगर आप भी अपने घर में लोभान की धुनी करते हैं, लोभान की धुनी करने से आपको क्या होता है, क्या मिलता है और लोभान का यूज़ ज़्यादातर आपने देखा होगा धुनी करने में क्यों किया जाता है, तो मेरे साथ अंत तक बने रहिए, तभी आपको सारी जानकारी मिलेगी। और मैं ये भी बताऊंगी कि अगर आपके घर में नकारात्मक ऊर्जा है, घर में दरिद्रता है, घर में जो है अशांति है, तो उसके लिए भी आपको लोभान की धुनी किस तरीके से करनी चाहिए, तभी आपको सारी जानकारी मिल पाएगी जब तक आप अंत तक बने रहेंगे। तो मैं, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को भी ज़रूर Subscribe करें, साथ में बेल आइकन है उसको प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले ही आपके फ़ोन में पहुंच जाए। और अब बात करते हैं कि लोबान की धुनी क्यों की जाती है। बहुत सारे लोग जो है लोबान की धुनी अपने घर में करते हैं। कुछ लोग की मन मनोस्थिति ये होती है कि हम लोग जो है अपने घर में खुशबू के लिए करते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि घर में जो है दर नकारात्मक ऊर्जा जो होती है, नेगेटिव एनर्जी अगर है तो उसको दूर करने के लिए भी लोबान की धुनी की जाती है। और कुछ लोग जो है इस धुनी को पूरे घर में घुमाते हैं ताकि घर का शुद्धिकरण हो जाए, घर में जो है शुद्धता रहे, घर के अंदर कोई भी अपवित्रता ना रहे, घर में हमेशा शुद्धिकरण रहे, इसलिए भी की जाती है। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि लोभान की धुनी अगर आप इन सभी चीज़ों के लिए करते हैं तो आपको उसके अंदर क्या चीज़ें मिलानी चाहिए जिससे जो है माँ जगतजननी माँ अम्बे की कृपा भी आपके घर में हो और आपके घर में माता रानी की कृपा से सभी जो नकारात्मक शक्तियाँ हैं, नकारात्मक ऊर्जा है, अशांति है, दरिद्र है, दुख है, वो सब भी दूर हो जाए और घर में जो है सुख और शांति हो। तो आपको क्या करना है, पहली बात होती है कि जब हमारे घर में जो है इस तरह की दरिद्रता या दुख होते हैं तो हमें जो है इस तरह की सोच अपने आप ही बन जाती है। कुछ लोग जो है भक्ति की राह में जुट जाते हैं तो कुछ लोगों का मन ऐसा हो जाता है कि भगवान है ही नहीं, दुखी दुखी रहते हैं। ऐसे लोगों को भी घर में अपने धुनी ज़रूर करनी चाहिए। लोबान की धुनी का कोई भी नुकसान नहीं होता है, किसी भी तरह का आपको कोई नुकसान नहीं होता है, बल्कि फ़ायदा ही होता है। लोबान की धुनी करने से आपके घर की सब दुख दूर होते हैं। और अगर आप माँ जगत जननी माँ अम्बे के आगे, जैसे कि आप लोबान के धुनी के ऊपर जो है या फिर उपले के ऊपर रख रहे हो या कोयले लेके रख रहे हो या फिर जो है कपूर के ऊपर आप लोबान डालते हो, lovan ki dhuni करते हो, धुआं करते हो पूरे घर में, तो ये जो है शुभ होता है, अच्छा होता है। आपको जो है घर की जो स्त्रियां हैं, घर की जो महिलाएं हैं, उनको ही करनी चाहिए। जैसे कि संध्याकालीन करिए या फिर सुबह सुबह आप अपने घर में लोबान की धुनी कर सकते हैं। इससे जो है आपके घर के अंदर शुद्धता होती है, घर के अंदर की जो दरिद्र है, जो दुख है, वो सब दूर होते हैं। और उसके अंदर आपको एक और उपाय करना है, इसके अंदर आप जो है थोड़ी सी पीले रंग की अगर सरसों डाल देते हो तो माँ कालिका का आह्वान करके, माँ कालिका का नाम लेके जो है आपके घर के अंदर जब अगर कोई नकारात्मक ऊर्जा है तो उस ऊर्जा को भगाने के लिए आप जो है इसमें थोड़ी सी पीले रंग की सरसों भी ऐड कर सकते हो। दो लौंग और थोड़ी सी पीले रंग की सरसों और लोबान, इन तीन चीज़ों का आपने जो है यूज़ करना है घर में धुनी करने के लिए। घर में धुनी करते समय जय अम्बे जय अम्बे बोलते हुए या जय माता की बोलते हुए आपने जो है धुनी करनी है। पूरे घर में धुआं फैला देना है और यही प्रार्थना करनी है माता रानी से कि हे माँ जगत जननी, हे माँ अम्बे, हमारे घर में जो भी दुख हैं, जो दरिद्र हैं, जो भी ना नकारात्मक शक्तियां हैं, घर में अशांति रहती है, घर में लड़ाई झगड़ा बहुत रहता है, कलह कलेश बहुत ज़्यादा रहता है, घर के अंदर जो है कहीं कहीं से भी कोई बरकत नहीं है, धन धान्य में कमी है, तो आपका आह्वान हम करते हैं, आप हमारे घर में आएँ और इस धुनी के माध्यम से जिस तरह से ये धुआं हमारे घर में फैल रहा है, इसी तरह से आपकी शक्तियां हमारे घर में हों और आपकी शक्तियों के माध्यम से हमारे घर की जो ये सारी गंदगी है वो अपने आप ही बाहर निकल जाए, ख़त्म हो जाए। इससे आपके घर के अंदर शुद्धिकरण रहेगा, घर के अंदर कभी भी कोई नकारात्मक ऊर्जा नहीं आती है, घर में जो है कोई बुरी आत्मा नहीं आती है या घर में जो है अशांति नहीं फैलती है, सुख शांति समृद्धि देती है आपको। lovan ki dhuni करने का बहुत सारा फ़ायदा आपको होता है, तो आप इस धुनी को करते रहिए, पर नियम के अनुसार अगर करोगे या सुबह शाम आप करते हो तो ये आपको कोई भी नुकसान नहीं देती है। तो ये मैंने थोड़ी सी छोटी सी जानकारी आपको दी है। आशा करती हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक करें, Share करें, कमेंट करें और Maa ke Pyare चैनल को भी ज़रूर Subscribe करें। चलिए, जय माता।